Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, MCC की counseling में इस बार कुछ चेंजेस देखने को मिल रहे हैं, वो सब आपको पता है। जैसे all india quota में 27% ओबीसी, 10% ईडब्ल्यूएस का इम्प्लीमेंट होना, all india quota के 4 राउंड्स का होना, एम्स, जिपमर और सेंट्रल यूनिवर्सिटी का stray vacancy round MCC द्वारा कंडक्ट करवाया जाना। इसके साथ ही साथ इस बार एक और बड़ा चेंजेस देखने को मिल रहा है, वो ये है कि MCC द्वारा सेंट्रल इंस्टीट्यूट में बीएससी नर्सिंग course में भी admission करवाया जाएगा और ये सेंट्रल इंस्टीट्यूट में बीएससी नर्सिंग course में admission के लिए counseling MCC द्वारा mbbs bds के साथ ही करवाई जाएगी। कहने का मतलब ये है कि अभी तक MCC द्वारा सिर्फ mbbs bds course में admission के लिए counseling करवाई जाती थी, मगर अभी mbbs bds और बीएससी नर्सिंग कोर्सेज के लिए MCC द्वारा counseling करवाई जाएगी। तो ये सबसे बड़ा चेंजेस हमें यहाँ पर MCC की counseling में देखने को मिलेगा। इससे सबसे ज़्यादा फायदा हमारी बेटियों को मिलेगा और उनको मिलना भी चाहिए, क्योंकि हमारी बेटी एजुकेटेड होंगी, उनको अच्छे अच्छे कोर्सेज करने का मौका मिलेगा, अच्छी education मिलेगी, तो वो दो परिवार ही नहीं बल्कि काफ़ी सारे परिवारों को आबाद करेंगी। अब मैं आपको यहाँ बता देता हूँ कि बीएससी नर्सिंग की counseling MCC के साथ कंडक्ट होने से क्या फ़ायदा होगा। देखिए, नीट की तैयारी करके हर एक बच्चे का सपना mbbs डॉक्टर बनने का होता है। अपने स्तर पर सभी बच्चे अच्छी तैयारी करते हैं, मगर किसी कारणवश जब एग्जाम में मार्क्स कम आ गए तो बाद में कुछ बच्चे admission लेने की सोच लेते हैं कि चाहे हमें बीएससी नर्सिंग में ही admission मिल जाए, हम इस बार admission जरूर लेंगे। इसमें हमारी बेटियों की मजबूरियां हो सकती हैं, उनके पेरेंट्स की मजबूरियां होती हैं, वो हम सब जानते हैं। लेकिन अभी तक बीएससी नर्सिंग का एंट्रेंस एग्जाम अलग से होता था, इस कारण वो अलग-अलग एंट्रेंस एग्जाम नहीं दे पाते थे बच्चे, क्योंकि किसका कब एंट्रेंस एग्जाम निकल गया इतनी सारी उनको जानकारियां नहीं होती थी। वो सिर्फ नीट की तैयारी में ही लगे होते थे, इसलिए वो अलग-अलग एंट्रेंस एग्जाम नहीं दे पाते थे और वो बीएससी नर्सिंग कोर्सेज में admission के लिए भी वंचित रह जाते थे, जिनको कोई गाइडेंस नहीं होता था। लेकिन अभी जब बीएससी नर्सिंग में भी admission नीट स्कोर पर होगा तो MCC की counseling के साथ-साथ अगर किसी बच्ची को mbbs bds की seat नहीं मिलती है तो बीएससी नर्सिंग में अच्छे इंस्टीट्यूशन में admission ले सकती है। ये ऑप्शन हमारी बच्चियों के लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। मैं यहाँ पर बेटियों का जिक्र इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि BSc nursing courses female candidate के लिए ही होता है। ऐसे बहुत से कम इंस्टीट्यूट होते हैं जिनमें मेल कैंडिडेट को ये course ऑफर किया जाता है, लेकिन तकरीबन ये फीमेल कैंडिडेट के लिए ही होता है।
अब हम यहाँ पर बात करेंगे कि एमसीसी द्वारा बीएससी नर्सिंग course के लिए कौन कौन से इंस्टीट्यूट में admission दिया जाएगा इस साल। तो एमसीसी के शेड्यूल के मुताबिक सेंट्रल इंस्टीट्यूट में admission दिया जाएगा। सेंट्रल इंस्टीट्यूट में डीयू, बीएचयू, जिपमर आते हैं। डीयू के पाँच छह government कॉलेज हैं जिसमें लेडी हार्डिंग नर्सिंग कॉलेज भी शामिल है। तो ये सभी अच्छे इंस्टीट्यूट हैं। इन सभी अच्छे इंस्टीट्यूट में seat अवेलेबल रहेंगी। हालांकि एमसीसी का seat मैट्रिक्स अभी आया नहीं है। जैसे ही seat मैट्रिक्स आ जाएगा हमें मालूम चल जाएगा कि बीएससी नर्सिंग के लिए कौन कौन से इंस्टीट्यूट में कितनी सीटें हैं। तो बच्चों, ये उन बेटियों व उनके पेरेंट्स के लिए अच्छा मौका है जिनके मार्क्स कम हैं, ज़्यादा ड्रॉप हो गए हैं और आगे ड्रॉप नहीं लेना चाहते हैं, mbbs bds नहीं मिल रहा है, तो वो इन अच्छे इंस्टीट्यूट से बीएससी नर्सिंग करके अपना करियर बना सकते हैं। एम्स का बीएससी नर्सिंग का एग्जाम सेपरेट हुआ था, उसकी अभी counseling चल रही है। लेकिन जब लेडी हार्डिंग या बीएचयू या जिपमर जैसे इंस्टीट्यूट में बीएससी नर्सिंग करने का मौका मिले तो इससे अच्छा, इसमें अच्छा करियर बन सकता है। इन इंस्टीट्यूट से किए हुए course की वैल्यू भी काफ़ी ज़्यादा रहती है। तो अभी वेट करेंगे एमसीसी की seat मैट्रिक्स का कि बीएससी नर्सिंग course के लिए कितने सीटें कौन से इंस्टीट्यूट को अलॉट होती हैं और इसमें कौन-कौन से इंस्टीट्यूट पार्टिसिपेट कर रहे हैं। क्योंकि ये course एमसीसी की counseling में पहली बार इंट्रोड्यूस हुआ है, इसलिए कितनी सीटें अवेलेबल होंगी ये तो seat मैट्रिक्स जारी होने के बाद ही पता चल पाएगा। एक ही प्लेटफॉर्म पर काफ़ी सारे course के लिए counseling कंडक्ट करने से स्टूडेंट को काफ़ी फ़ायदा होता है। उन्हें अलग-अलग counseling अथॉरिटी के पास registration नहीं करना होता है और ये धीरे-धीरे इसकी शुरुआत हो भी रही है। जैसे पीजी के लिए भी इस बार डीएनबी की counseling ऐड हुई है, जहां यूजी के लिए अब की बार बीएससी नर्सिंग की admission के लिए counseling ऐड हो रही है। तो ये स्टूडेंट के लिए अच्छी बात है। तो जैसे ही इसके बारे में अपडेट मिलेगा, seat मैट्रिक्स आ जाएगा, उसके बाद में हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।